आज मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ एक multibagger share के बारे में जिसका नाम है MUTHOOT FINANCE. आज हम देखेंगे कंपनी के वैल्यूएशन कैसा है, फाइनेंशियल हम डिस्कस करेंगे, लॉन्ग टर्म चार्ट मैं इसका बताऊंगा आपको कैसा है, shareholding pattern डिस्कस करेंगे, मैनेजमेंट सैलरी कितनी विड्रॉ करता है इस कंपनी में एनुअली वो भी हम डिस्कस करेंगे, एंड लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि मैं इस कंपनी के बारे में क्या ओपिनियन रखता हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कांति और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल retail investor का चैनल। सबसे पहले हम बात करें MUTHOOT FINANCE को, मैं नहीं समझता कि किसी भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत है। लगभग हम सभी लोगों ने सुना है कि MUTHOOT FINANCE gold loan में डील करती है। इसका जो 90% रेवेन्यू है वो गोल्ड लोन से ही आता है, लेकिन गोल्ड लोन के अलावा भी इसके कुछ बिजनेसेस है, जैसे हाउसिंग लोन में भी डील करती है, पर्सनल लोन में भी डील करती है, बिजनेस लोन भी प्रोवाइड करती है। लेकिन इन सब का जो रेवेन्यू है वो बहुत छोटा सा है, बहुत छोटा सा कंटेंट है, इसलिए जो इनका मेनली काम है that is और that is of gold loan. अभी हम देख सकते हैं कि कोविड पेंडेमिक के दौरान काफ़ी बिजनेसमैन को यहाँ पे वर्किंग capital की रिक्वायरमेंट है, काफ़ी बिजनेसमैन यहाँ पे लोन सीक कर रहे हैं, जो कि बैंकों की भी पॉलिसी स्ट्रिक्ट हो गई है इन सभी चीज़ों को देखते हुए कि लिक्विडिटी क्रंच चल रहा है इकोनॉमी में, तो वो किसी भी छोटे बिजनेसमैन को जल्दी लोन नहीं देना चाह रही है। हम यहाँ पे बिजनेस लोन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबके पास एक ऑप्शन आता है, सबके पास यानी बिजनेसमैन लोगों के पास एक ऑप्शन आता है। ऑल्दो सैलरीड पर्सन भी गोल्ड लोन लेते हैं, लेकिन मैं भी कोविड के चलते आपको बता रहा हूँ कि बिजनेसमैन के पास एक बहुत अच्छा ऑप्शन है गोल्ड लोन लेने का। इसमें क्या बेनिफिट है मैं आपको बताता हूँ कि जैसे पहले अगर मैं आसान भाषा में आपको समझाऊँ कि सौ रुपये का अगर हम गोल्ड देते थे किसी भी गोल्ड फाइनेंस कंपनी को, चाहे वो मुथूट हो, मन्नापुरम हो या कोई बैंक हो, एच डी एफ सी और फेडरल और व्हाटएवर, तो पहले हमें सत्तर या पिछहत्तर रुपये तक लोन दिया जाता था, जिसको हम एल टी वी कहते हैं, लोन टू वैल्यू। लेकिन अभी पीछे आर बी आई ने इस पॉलिसी को चेंज करके एल टी वी नाइन्टी परसेंट तक इंक्रीज कर दिया है। तो इस सीधा सीधा बताता है कि जो भी कंपनीज, जो भी एन बी एफ सी, जो भी बैंक गोल्ड लोन में डील करती है, लगभग पंद्रह से बीस परसेंट, बीस परसेंट बिजनेस तो उनका आर बी आई ने ही बढ़ा दिया है, क्योंकि जो सौ रुपये पे पहले वो पिछहत्तर रुपये लेंड कर रही थी, अब सौ रुपये पे नब्बे रुपये लेंड कर रही है, तो बीस परसेंट तो रेवेन्यू उनका आर बी आई ने बढ़ा दिया है। और इसमें कोई ऐसा नहीं है कि, अ, बैंकों का रिस्क बढ़ गया है, MUTHOOT FINANCE का रिस्क बढ़ गया है क्योंकि वो ज़्यादा एक्सपोजर दे रही है, नहीं। Why? Because gold is a appreciating asset, ये इंक्रीज ही होता रहेगा। अभी गोल्ड की वैल्यू सपोज पचपन हज़ार है तो ऑब्वियस सी बात है आने वाले एक दो तीन साल में ये इंक्रीज करेगा, ये डेप्रिसिएटिंग असेट नहीं है। जैसे हम हाउसिंग लोन देखते हैं वो काफ़ी वहाँ पे सेफ रहता है, वहाँ पे जो, अ, डिफ़ॉल्टर के रेशियो है वो काफ़ी कम रहते हैं क्योंकि वो सिक्योर्ड है और एप्रिसिएटिंग असेट है प्रॉपर्टी। सेम चीज़ यहाँ पे गोल्ड लोन में है कि गोल्ड हमारा एप्रिसिएटिंग असेट है। अगर किसी ने आज सौ रुपये का गोल्ड दे दिया, नब्बे रुपये का वो लोन उठा लिया और सपोज छः महीने बाद वो पेमेंट नहीं कर पाएगा, तो बैंक उसको ईजिली लिक्विडिटी में कन्वर्ट कर सकती है। आराम से वो उसको सेल करके अपना वैल्यू जो है, अगर वो गोल्ड की वैल्यू दो चार पाँच छः परसेंट आठ दस परसेंट डाउन भी हो गई तो भी बैंक का पैसा सेफ है। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो गोल्ड तो एप्रिसिएटिंग असेट है, तो यहाँ पे देखा जाए तो बैंक काफ़ी सेफ है और हम कह सकते हैं कि ये होम लोन से भी ज़्यादा सेफ है एक तरह से।
अब हम देखते हैं कि कंपनी का जो शेयर प्राइस है, आप देख सकते हैं ग्यारह सौ अट्ठाईस रुपये लगभग। वन ईयर का जो हाई है that is one four zero five, one year का लो है फोर डबल सेवन। तो अपने लो से लगभग ये आपको ढाई गुना पैसा भी बना के दे चुकी है। मार्केट कैप की अगर हम बात करते हैं, पैंतालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। अगर डिविडेंड यील्ड की बात करें that is also very attractive one point three three. Price to book value लगभग चार का है। पी रेशियो फोर्टीन का है, जो इसका नॉर्मली हम आठ दस के लेवल पे देखते हैं, लेकिन अभी ये हाई वैल्यूएशन पे थोड़ा ट्रेड हो रहा है फोर्टीन के आसपास। प्रमोटर होल्डिंग देखा जाए तो ये काफ़ी पॉजिटिव है, सेवेंटी फोर परसेंट के आसपास है, जो हम आगे shareholding pattern में डिस्कस करेंगे। R O E R O C आप देख सकते हैं that is also very good, sixteen percent का आर ओ सी है and R O is twenty two percent. अब हम देखते हैं कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस कैसा है। अगर हम क्वार्टरली प्रॉफिट की बात करें तो मार्च ट्वेंटी में जो रेवेन्यू था कंपनी का वो था लगभग चौबीस सौ करोड़ और जून में भी लगभग चौबीस सौ करोड़ है। तो जहां हम देख रहे हैं कि कोविड के टाइम पे लोगों का रेवेन्यू डाउन हो रहा है, किसी का दस परसेंट, किसी का बीस, किसी का पचास, मुथूट का रेवेन्यू लगभग कांस्टेंट है comparison to its March quarter. अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो देख सकते हैं आप जो पहले 815 करोड़ था मार्च में, वो इंक्रीज होकर 840 करोड़ हो गया है। तो नेट प्रॉफिट में भी हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर लगभग तीन परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है। अगर हम ईयरली प्रॉफिट की बात करते हैं, मार्च 18 में जो इसका इनकम था वो था sixty two hundred sixty six crore, बासठ सौ छियासठ करोड़, जो कि मार्च 19 में लगभग सिक्सटी नाइन करोड़ हो, सिक्सटी नाइन हंड्रेड करोड़ हो गया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर कंपनी का ग्रोथ हो रहा है यहाँ पे मोर देन टेन परसेंट से। अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो 1780 करोड़ से लगभग 1980 करोड़ हो गया है। यहाँ पे भी हमें मोर देन टेन परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है। बैलेंस शीट की बात करें तो बैलेंस शीट भी काफ़ी इसका नीट एंड क्लीन है। रिजर्व आप देख सकते हैं चौहत्तर सौ से बढ़ के नाइन्टी थ्री हंड्रेड हो गया है। बोरोविंग हम देखेंगे तो इसका तो एन बी एफ सी और बैंकों का तो काम है पैसा कर्जा उठाना और उसको आगे लैंड करना, तो हम बोरोविंग के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। अब मैं आपसे डिस्कस करता हूँ इसके लॉन्ग टर्म चार्ट के बारे में। मैंने आपको बताया था कि किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले हमें उसका लॉन्ग टर्म चार्ट देखना ही देखना चाहिए, जो कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ। आप देख सकते हैं लगभग शेयर प्राइस था इसका एक सौ पचपन, एक सौ साठ जून ग्यारह में, जो कि अभी लगभग ग्यारह सौ के लेवल पे चल रहा है। तो इसने पिछले आठ सालों में आपको नौ सालों में लगभग छः से सात गुना पैसा बना के दिया है। तो ये होता है multibagger share. बस कंडीशन ये है कि आपको इसे होल्ड करना चाहिए था, आपको इसको 100, 150, 200 परसेंट के प्रॉफिट पे सेल नहीं करना चाहिए था, जो हम में से लगभग 95 परसेंट या उससे भी ज़्यादा इन्वेस्टर कर देते हैं। जैसे ही थोड़ा सा रिटर्न आता है 50-100 परसेंट तो हम उसको सेल कर देते हैं, सोच के कि ये कहीं गिर ना जाए। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो शेयर का काम है गिर गिर के चढ़ना और चढ़ चढ़ के गिरना।
अगर पिछले छः महीने की बात करें तो छः महीने में इसने आपके पैसे को लगभग ढाई गुना कर दिया है। छः महीने पहले आप देख सकते हैं कंपनी का जो लोएस्ट लेवल है दैट इज़ 477। इस लेवल से लगभग इसने आपको 300 गुना पैसा बना के दिया, यानी आपके पैसे को तीन गुना बनाया था इसने। यहाँ पे हाईएस्ट था लगभग चौदह सौ रुपये का, अब उस लेवल से करेक्ट होकर ये 1100 के लेवल पे चल रहा है। तो ये काफ़ी अच्छा जोन है इस लेवल पे परचेज करने का। देख सकते हैं कि 1100 का इसका सपोर्ट है। अगर एक हज़ार साठ सत्तर यहाँ पे सपोर्ट लेवल है इसका, अगर एक हज़ार साठ सत्तर का लेवल तोड़ता है तो यहाँ पे फिर ये एक हज़ार से नीचे आ सकता है। आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं। अगर ये डाउन जाएगा तो हम वहाँ पे और इंक्रीज करेंगे। हमें कोई घबराने वाली बात नहीं है कि शेयर पाँच परसेंट गिर गया, छः परसेंट गिर गया, आठ परसेंट गिर गया। मैंने आपको बता रखा है जब भी हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं तो पाँच दस पंद्रह परसेंट किसी भी शेयर में डिक्लाइन के लिए हमें रेडी होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि हमने किसी शेयर में पैसा लगाया और वो ऊपर ही ऊपर जाता जाए, वो गिरेगा ही नहीं। It's not like that. अब इसके shareholding pattern के बारे में मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। मैंने बताया था आपको कि जो प्रमोटर का होल्डिंग है वो है मोर देन 73 परसेंट। मार्च 19 से मुकाबले अगर देखा जाए जून 20 में थोड़ा सा डाउन हुआ है प्रमोटर का होल्डिंग। एफआई की होल्डिंग इंक्रीज हुई है comparison to March 19 to June 20, जो पहले 12 परसेंट था अब वो लगभग 14.5 परसेंट है। म्यूचुअल फंड का अगर देखा जाए तो म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग को डिक्रीज किया है, जो पहले 9 परसेंट था वो अब 6 परसेंट के आसपास है। रिडेम्पशन रिक्वेस्ट आई होगी, प्रॉफिट बुक किया होगा क्योंकि इसने, मैंने बताया आपको, लगभग दो से तीन गुना पैसा बना के दिया है। तो म्यूचुअल फंड का अपना डिसीजन है, लेकिन म्यूचुअल फंड का अच्छा खासा एक्सपोजर है इसमें। मैं आपको बता रहा था कि मैनेजमेंट सैलरी कंपनी की जो मैनेजमेंट है वो सैलरी कितनी विड्रॉ कर रही है, तो मैनेजमेंट जो है इसका टॉप मैनेजमेंट वो केवल 110 करोड़ रुपए एनुअली विड्रॉ कर रहा है एज सैलरी, जो कि as per company act ceiling है 646 करोड़, यानी 646 करोड़ में से they are withdrawing only 110 crore, यानी लगभग 18 से 20 परसेंट वो अपने टोटल कैपिंग का विड्रॉ कर रहे हैं। ये हमें दिखाता है कि प्रमोटर को कितना ट्रस्ट है अपनी कंपनी के परफॉर्मेंस पे, अपने कंपनी के ग्रोथ पे। अब एज अ डिस्क्लोजर मैं आपको बता दूं कि मेरा इस कंपनी में होल्डिंग है, मैं इसको लॉन्ग टर्म से होल्ड कर रहा हूं और आगे भी होल्ड करूंगा, but this is not my any suggestion to anyone कि आप जाके इसको कल ही खरीद लीजिए। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस कीजिए, उसके बाद ही किसी शेयर में आप पोजीशन लीजिए। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन वाले घंटे को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लाऊं तो आपको उसका notification time time to time मिलता रहे। मैं कोशिश करता हूँ वीकेंड पे कम से कम दो वीडियो आपको देने का, हम डिटेल एनालिसिस करते हैं वीडियो का। आप चाहो तो ZERODHA में अपना अकाउंट खोल सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय राम जी की।